ये है वो सारे hidden details एंड कैमियोज जो हमें Deadpool & Wolverine में देखने को मिले हैं। एंड ऑनेस्टली बताऊं तो आप इस वीडियो को देखकर सरप्राइज होने वाले हैं, तो अगर आपने मूवी नहीं देखी है तो पहले मूवी देख लीजिए, उसके बाद इस वीडियो को देखिएगा क्योंकि इसमें स्पॉयलर्स होने वाले हैं। तो सबसे पहला कैमियो हमें देखने को मिलता है हैप्पी हॉगन का, जो कि Deadpool का इंटरव्यू ले रहा होता है। लेकिन इससे भी इंटरेस्टिंग था वो रूम जहां वो दोनों बैठे होते हैं, because आप यहाँ कैप्टन अमेरिका की प्रोटोटाइप शील्ड को देख सकते हैं जो कि MCU में कई मूवीज में अपीयर हुई है। और आप यहाँ पर टोनी स्टार्क और पीटर पार्कर की इस एग्जैक्ट पिक्चर को भी देख सकते हैं, लेकिन यहाँ पर पीटर पार्कर के फेस को कवर कर दिया गया है और क्योंकि उनके पास spiderman के राइट्स नहीं है, इसीलिए उन्होंने Ironman 2 से उस छोटे पीटर पार्कर के मास्क से इसे ढक दिया है। हैप्पी हॉगन के पीछे वाली डेस्क पर आप फॉर्ब्स मैगजीन को देख सकते हैं जिस पर पेपर पॉट्स की पिक्चर है और इसी सेम मैगजीन को हमने Ironman 3 में देखा था। और टोनी स्टार्क का original arc reactor proof that Tony Stark has a heart. और लोगन मूवी के एंड में Deadpool उसकी ग्रेव पर जाता तो है लेकिन वो उसे टच नहीं करता, लेकिन यहाँ मूवी के बाय बाय इंट्रो में वो लोगन के स्केलेटन को बाहर निकाल देता है। हमें टीवी से रीइंट्रोड्यूस कराया जाता है जहां से Deadpool अपने यूनिवर्स के लिए एक न्यू Wolverine ढूंढने के मिशन पर निकलता है। उसके बाद हमें कुछ Wolverine वेरिएंट्स दिखाए जाते हैं, जहां हमें कॉमिक एक्यूरेट छोटी हाइट वाला शॉर्ट किंग Wolverine दिखाया जाता है, हमें पैच Wolverine दिखाया जाता है जो कि क्लब में बैठा होता है, फिर हमें ओल्ड मैन लोगन का भी कॉमिक एक्यूरेट वर्जन देखने को मिलता है, क्रूसिफाइड Wolverine भी यहाँ कॉमिक एक्यूरेट इमेज के साथ पोर्ट्रे किया जाता है। फिर आता है हमारा एटीज का लंबे बालों वाला Wolverine, फिर हमें क्लासिक सूट Wolverine देखने को मिलता है जो कि अपने येलो एंड ब्राउन सूट के साथ वहां Hulk से लड़ रहा होता है। हाँ सही सुना, वो Hulk से लड़ रहा होता है। जब वो अपने क्लॉज बाहर निकालता है तो आप Hulk के फेस को उसके क्लॉज पर देख सकते हैं। तब तक यहाँ Deadpool एंट्री लेता है, Hulk की हमें बैक दिखाई जाती है और Hulk उसे मारकर भगा देता है। और फिर आता है मूवी का सबसे jaw dropping cameo Henry Cavill वाला Wolverine, जहां वो अपने आइकॉनिक आर्म फ्लेक्स वाले मूव को शो करते हैं। उसके बाद फाइनली हमें अपना येलो एंड ब्लू सूट वाला Wolverine दिखाया जाता है, जिस कॉस्ट्यूम को देखने के लिए हमने सालों इंतजार किया और फाइनली फाइनली हमें मिल गया। उसके बाद हमें बहुत सारे कैमियोज दिखाए जाते हैं, जहां सबसे पहला आता है Chris Evans as Human Torch, जहां हमें वॉइड में ट्वेंटीथ सेंचुरी फॉक्स लोगो भी दिखाया जाता है। यहाँ हमें Sabretooth, Toad, Pyro, Callisto, Azazel, Lady Deathstrike और फाइनली जगरनॉट का कैमियो भी देखने को मिलता है, जहां ये सारे विलन्स फैंटास्टिक फोर की रेट्रो फैंटास्टिक कार में बैठकर यहां आ रहे होते हैं। साथ ही हमें यहां रेड स्कल की कार भी देखने को मिलती है जिसमें Ironman का लोगो लगा होता है। वॉइड में हमें मून नाइट सीरीज से स्टीफन ग्रांट की कपकेक मैन भी देखने को मिलती है। यहाँ हमें स्टीव रॉजर्स की मोटरसाइकिल भी देखने को मिलती है। इसी के साथ हमें यहाँ इन्फिनिटी वॉर वाली Q ship, shield helicarrier, destroyed Asgard, Leviathan और अलायत भी देखने को मिलता है। यहाँ कैसेंड्रा नोवा का कंपाउंड एंटमैन के स्कल से बना होता है। उसके बाद हमें मूवी की मेन विलन कैसेंड्रा नोवा दिखाई जाती है जो कि प्रोफेसर एक्स की ट्विन सिस्टर है। टीवीए ने कैसेंड्रा को उसके बचपन में ही वॉइड में प्रून कर दिया था और जिस मशीन की हेल्प से Deadpool और Wolverine वहां से भागते हैं वो कुछ कुछ आयरन मॉन्जर की तरह दिखता है। उसके बाद हमें यहाँ Deadpool का एक और वेरिएंट देखने को मिलता है जिसका नाम नाइस पूल है। यहाँ हमें ह्यू जैकमैन की मूवी द ग्रेटेस्ट शोमैन का रेफरेंस भी देखने को मिलता है। मूवी में Wolverine और Deadpool जिस घर में रुकते हैं उस घर की सीलिंग पर आप स्कारलेट विच का स्टैचू भी देख सकते हैं जो कि हमने मल्टीवर्स ऑफ मैडनेस के डार्क होल्ड टेम्पल में देखा था। और यहाँ हमें Hulk का बेड भी दिखाया जाता है जो कि सकार में Hulk ने यूज किया था। यहाँ हमें Jennifer Garner as Elektra, Wesley Snipes as Blade, Channing Tatum as Gambit और Dafne Keen as X twenty three यहाँ दिखाए जाते हैं।
हमें पता चलता है कि रेजिस्टेंस के बाकी members Punisher, Daredevil, Quicksilver और मैग्नेटो ऑलरेडी मर चुके हैं। यहाँ इलेक्ट्रा डेयरडेविल की डेथ के बारे में बताकर बिल्कुल भी दुखी नहीं होती, क्योंकि डेयरडेविल का रोल प्ले करने वाले एक्टर बेन एफ्लेक उनके रियल लाइफ में एक्स रह चुके हैं। देन हमें बहुत सारे डेडपूल वेरिएंट्स दिखाए जाते हैं, like lady Deadpool, cowboy pool, kid pool, baby Deadpool, Welsh pool, Zen pool, samurai Deadpool, head pool, golden age Deadpool. Lady Deadpool को ब्लेक लाइवली ने वॉइस दी है, काउबॉय पूल मैथ्यू मैककॉनहे हैं, हेडपूल है नेथन फिलियन और किड पूल और बेबी पूल दोनों रायन और ब्लेक लाइवली के किड्स हैं। और उन्हीं डेडपूल वेरिएंट्स में से एक हमारे spiderman टॉम हॉलैंड के छोटे भाई हैरी हॉलैंड थे। और मूवी के यहाँ पायरो और कैसेंड्रा के इस वेकी वेकी वाले सीन में आप राम नाम लिखा हुआ भी देख सकते हैं। कैसेंड्रा नोवा के पास खुद की स्लिंग रिंग है जिसमें टाइम और रियलिटी स्टोन लगे हुए हैं। डेडपूल यहाँ spiderman की तरह प्यू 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 वेब शूट करने का ट्राई करता है। एक सीन है जहां पर डेडपूल कहता है keep my country's name out of your dash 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 mouth, and ये ऑब्वियसली विल स्मिथ का रेफरेंस था। और टेक्निकली ये MCU की पहली मूवी है जहां हमें Marvel कॉमिक्स के बिग थ्री Wolverine, spiderman और hulk तीनों के रेफरेंस देखने को मिले हैं। और बस वाले फाइट सीन के दौरान आप बस के ऊपर स्टैन ली की फोटो देख सकते हैं जहां लिखा होता है Stan Lee streamer, और मूवी के एंड में Wolverine और Deadpool दोनों शवर्मा ट्राई करते हैं, जैसा कि दी एवेंजर्स में हमारे एवेंजर्स ने किया था, जहां वेड लोगन से कहता है कि क्या तुम्हें पता है शवर्मा को एवेंजर्स ने फेमस किया था।
Miss you legend.
सो गाइस ये है वो सारे कैमियोज एंड डिटेल्स जो मैंने मूवी में नोटिस की हैं, जो शायद आपने भी नोटिस की होंगी, और अगर की हैं तो आप कमेंट करके बता सकते हैं, और अगर नहीं भी की हैं तो भी आप बता सकते हैं। और हाँ, मूवी से अपना फेवरेट कैमियो बताना मत भूलना। साथ ही अगर आप चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं, क्योंकि हम ऐसी वीडियोस हर रोज लाते रहते हैं। बाय गाइज, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।